हाई दोस्तो में हुँ आपका दोस्त डॉक्र सुमित मैं हमेशा आपका एक्सपॉर्णपर के अलाइल देशों के बारे में जानकाये देता हो यह हमाने कमपनी यह Supriya Global Exim Company यह हमान देश में इंडिया में हर जगह वर्क्शॉप लगवाती है दो देश इनकी वर्क्शॉप और दिल्ली में रेगुलर वर्क्शॉप लगती है दोस्तों पहली दर हम इंडिया के रूल commitment के बारे में बताते हैं और इंडिया में कैसे license लिये जाता हैं कैसे exhibition, जो विदेशों में exhibition, exhibition organized करती है जो institution, government institution आप प्राइप इन्सित्यूशन, Unorganize करते हैं ताकि आप अपने Products के बारे मन को जा के बतासके और वहाँ से order 날 के इनके बारे मन के बताया जाता है दोस्तों और कुछ Delumatic तरीकें बताया जाता हैं जिससे आप किसी supplier को धून सकते हैं और यह पता लगा सकते हैं। यह buyer असली है यह नकली दोस्तों हम एक हमारी कंप्पनिक सॉफ्वियर प्रोग्राम भी आपको देती है जो अगर आप इसको इंस्टॉल करेंगे लैप्टॉप में तो जितने भी लाइसेंस हैं जितने भी इंफर्मेशन एक्सपोर्ट इंपोर्ट की वह सारी आपके लैप्टॉप पर आदाएगी कोरे हैं और जो भी बन जाएगा तो हैमेल पर दीजाएग करना चाहते हैं उस देश के बारे मिक्ताते हैं क्या इंपोर्ड द्यूटी लगएगई क्या सेथीपिकर्ट चाहिए क्या ऊरिजन सक्डिफिकर्ट चाहिएर क्या इन चील मारेकिए और दोस्तो हमने एक नया इसमें पैकेज एक नई चीज आइड करी है जो है पैकेजिंग दोस्तो हम हमारे देश में पैकेजिंग करते हैं दूसरे देश की क्लाइटिक कंडिशन वेदर जलबाई यू अलग अलग होती है तो उस देश में आपका समान कैसे ठीक रहे यह पैकिंग करने की टेकनलोजी होती दोस्तो है अलग है बैलजियम के बारे में बता रहे हैं कैसे हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं कुछ जानकारी लेते दोस्तों बेल्जियम के बारे में बेल्जियम की दोस्तों राजदानी यह जो ब्रिसल्स है क्योंकि यह European Union का सदस्य देश है तो इसकी जो क्रेंसी है वो है यूरो यहां पे दोस्तों जो भाषा है डच फ्रेंच और जर्मन तीनों तरह की भाषा बोल ज जाएं एक्जिबीशन में या किसी और परपस से तो अपना विजिटिंग कार जो ले जाएं जो दोस्तों जिस पे आप उसके बैक साइट पे डेच फ्रेंच यह जर्मन में लिखा होगा तो काफी आपको बेनिफिट्स मिलेगा आप महां पर्जेंटेशन दें उनको अगर लिखा अगरल दोस्तों जैसे आलो गोबी चुकर दर ही एक्सपोर्ट करते हैं दोस्तों हम जैम्स से बनी, जैम्स जो प्री से स्टोन है, उससे बनी चीज़ों को ज्वैलरी को एक्सपोर्ट करते हैं, जरकन है, पन्ना है, मूंगा है, यह चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं दोस्तों, और दोस्तों हम वाँ से मशिन भी इंपोर्ट करते हैं इंडिया में, हम वाँ कप परसे बनी चीजे भी बेल्जियम में एक्सपोर्ट करते हैं दोस्तों मैं दोस्तों आप कुछ सी पोर्ट के बारे में बताता हूं जहां से आप बहुत कम गाम में आपना एक्सपोर्ट इंपोर्ट काम बेल्जियम में भील सकते हैं दोस्तों यहां पर बहुत अची फैसलिटी एक्सपोर्ट की वेराहूस है गुदाम है जहां आपने समान रख सकते हैं मैं कुछ बेलजियम के आपके एरपोर्ट के नाम आपको बताता हूं दोस्तों यहां पर भाय एअपने समान रख सकते हैं यहां किभी जो अप बेहना चाहिए वेंशकते हैं जो सतर já उस्पर बेंचनल अंब Virgin इंट्रेशनल एरपोंस्तों दोस्तों फ्लेंटर स्टनेशनल एरपोर्टस, यह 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 भी आप इनते हैं, समान यह जो इरपोर्टस आपके बता है कि दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताता हूं, मार्केट कुछ फेमस मार्केट है, महां पे जो है market है best seller market यहां भी आप जाके आप अपने अगल बिजनस को बढ़ा सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो मेरे पुराने वीडियो जरू देखें और हमारे चाहिए को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए दोस्तो शेर जरू कीजिए दोस्तो अगर कोई भी प्रॉब्लम से हो मुझसे डारेक्टर और हमारे पुराने चाहरा है काफ़ी कुछ जान कर दिया आफ्रीका इंगलार्ड न्यूजिल्रन उस्ट्रेलिया यहां पर कैसे export यपो उपोर्ट कर सकते हैं हमां की काफी जान कर दिये दोस्तो thank you very much